हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education. तो बच्चों, बिहार में BCECE 2024 का एंट्रेंस एग्जाम का रिजल्ट आ चुका है और आप सभी ने या तो मैथ से या बायो से और या एग्रीकल्चर से BCECE 2024 का एग्ज़ाम दिया है और ज़्यादातर बच्चों का BSC नर्सिंग या पैरामेडिकल में एडमिशन लेने का विचार है, क्योंकि अगर हम बात करें BCECE की तो यहाँ फॉर्म भरने वाले और एग्ज़ाम देने वाले ज़्यादातर जो स्टूडेंट होते हैं वो BSC नर्सिंग में या पैरामेडिकल में एडमिशन लेने के लिए ही ये एंट्रेंस एग्ज़ाम देते हैं। तो अब बात बड़ी यह है कि हमारे बिहार में BSC नर्सिंग के कौन से गवर्नमेंट कॉलेज है जो अच्छे हैं और कौन से प्राइवेट कॉलेज है जो अच्छे हैं। इसी तरह से पैरामेडिकल में भी गवर्नमेंट कॉलेज कौन-कौन से हैं और प्राइवेट कॉलेज में कैसे एडमिशन होता है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। देखो बच्चों, पहले क्या होता था कि BSC नर्सिंग के केवल गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ही BCECE बोर्ड के थ्रू होता था, लेकिन इस बार गवर्नमेंट के साथ-साथ कुछ प्राइवेट कॉलेजों में एडमिशन भी इस एग्जाम के थ्रू होगा, ठीक है ना। वैसे कुछ ऐसे भी प्राइवेट कॉलेज है BSC नर्सिंग के बेटा बिहार में, जिनमें एडमिशन के लिए Bihar university of health science JET के नाम से अलग से एंट्रेंस एग्जाम भी करवा रही है और जिसके फॉर्म 19 अगस्त तक भरे जा रहे हैं। तो बच्चों, आज के इस वीडियो में हम पहले बात करते हैं BSC नर्सिंग के टॉप कॉलेज की और फिर हम बात करेंगे पैरामेडिकल के टॉप कॉलेज की। तो देखिएगा बेटा, BSC नर्सिंग के दो टाइप के कॉलेज हैं। एक तो है ओल्ड कॉलेज, है ना। एक तो कैसे कॉलेज है बेटा, ओल्ड कॉलेज। ओल्ड कॉलेज का मतलब है जो पुराने हैं, जो कई वर्षों से चल रहे हैं। अब अगर BSC नर्सिंग के कोई ओल्ड कॉलेज है तो आप ये तो मान के चलिए कि वो टॉप तो होगा ही, है ना, तो वो बेस्ट तो होगा ही, क्योंकि अगर पुराना है तो उसमें सारी व्यवस्थाएं होगी, इंफ्रास्ट्रक्चर होगा बढ़िया तरह से। तो इसलिए BSC नर्सिंग में बिहार के अंदर नंबर वन कॉलेज अगर कोई है तो वो एनएमसीएच पटना है बेटा, नंबर वन। इसलिए इसका कट ऑफ सबसे ऊपर जाता है। नंबर दो पे अगर कोई कॉलेज है BSC नर्सिंग में तो वो है आपका, अब जब दो नंबर की बात आती है तो फिर यहाँ पे थोड़ा सोचना पड़ता है, क्योंकि इसके बाद बेटा BMIMS Nalanda भी है, JLMCH Bhagalpur भी है, DMCH Darbhanga भी है। अब यहाँ पे बच्चों आप लोगों को डिसाइड ये करना होता है कि अगर आप दरभंगा के हैं तो फिर आप पटना के बाद दरभंगा ही चूज करेंगे। तो फिर इन चारों का लेवल लगभग एक जैसा ही है बेटा, ये आप मान के चलिएगा, ठीक है ना। हाँ, फिर आपको नियरेस्ट जो आपका लगे वो आपको लेना चाहिए, ठीक है ना, बिल्कुल। तो सबसे पहले बच्चों ये जो आपके सामने पांच कॉलेज दिख रहे हैं, ये पांच कॉलेज सबसे अच्छे कॉलेज की कैटेगरी में आते हैं। NMCH Patna, BMIMS Nalanda Pawapuri, JLMCH Bhagalpur, DMCH Darbhanga और ANMCH गया। ये तो हो गए आपके पांच टॉप कॉलेज, ओके, बिल्कुल। अब बच्चों ये वो कॉलेज है जो नए ओपन हुए हैं, है ना, ये अभी नए ओपन हुए हैं कॉलेज, न्यू ओपन। तो ये कॉलेज तो बेटा बेस्ट है, कॉलेज तो अच्छे हैं, लेकिन इनको हम मीडियम टॉप कह सकते हैं। वैसे इनमें ऑलरेडी जीएनएम के, एएनएम के कॉलेज तो चल ही रहे हैं, तो बिल्कुल नए तो आप नहीं कह सकते, लेकिन इनमें BSC नर्सिंग का ये फर्स्ट बैच है। तो एक तो पूर्णिया हो गया आपका जीएमसीएच पूर्णिया, फिर है आपका जीएमसीएच बेतिया, फिर है जीएमसीएच सारण छपरा, और फिर है बेटा आपका डीएमसीएच एसकेएमसीएच मुजफ्फरपुर। तो ये है आपके मीडियम कॉलेज। तो अगर आपके थोड़े बहुत नंबर कम हो तो बेटा आप BSC नर्सिंग के जो ये मीडियम टॉप कॉलेज है ये आप ले सकते हैं। तो ये तो कॉलेजों की बात हो गई बेटा किसकी, BSC नर्सिंग की। ये मैंने आपको BSC नर्सिंग के जो कॉलेज है वो बता दिए। अब सर टोटल कॉलेज है कितने BSC नर्सिंग में, तो ये भी देखिए, ये सारे गवर्नमेंट कॉलेज है। तो one two three four and five, पांच कॉलेज तो आपके पुराने हैं जो टॉप के कॉलेज हैं। फिर वन टू थ्री फोर, ये चार नए हैं। तो टोटल कॉलेज कितने हो गए बेटा, नौ कॉलेज है और प्रत्येक के अंदर साठ सीट है, ठीक है ना बच्चों। प्रत्येक में कितनी सीट है बेटा, साठ सीट है, ठीक है कि नहीं, ये बात आपको याद रखनी है। तो टोटल सीटें कितनी हो गई, टोटल सीटें हो गई पाँच सौ और चालीस सीटें है बेटा। टोटल कितनी सीटें इन नौ कॉलेजों में, पाँच सौ और चालीस सीट है। इन पाँच सौ चालीस सीटों पे एडमिशन होगा। पिछले साल क्या था बेटा कि पिछले साल दो हज़ार तेईस में केवल तीन सौ सीटें थी BSC नर्सिंग की, ठीक है, बिल्कुल। तो ये तो हो गई BSC नर्सिंग की बात। अब हम बात कर रहे हैं पैरामेडिकल की, कि भाई पैरामेडिकल में कौन से कॉलेज और कितनी सीट। देखो बेटा ये आपके सामने है पैरामेडिकल के कॉलेज। अब जब मैं पैरामेडिकल की बेटा बात करता हूं ना, इसमें मैं जो है फार्मेसी और फिजियोथेरेपी सभी को शामिल कर रहा हूं, ठीक है ना। अब देखो बेटा, वास्तव में अगर बात करूं मैं पैरामेडिकल की, तब तो एक ही कॉलेज है पैरामेडिकल का और उस कॉलेज का नाम है बेटा पीएचआई पटना। क्या नाम है? पीएचआई पटना। कॉलेज तो एक ही है, एक कॉलेज के अंदर चार कोर्स है बेटा, क्योंकि पैरामेडिकल में तो अलग अलग कोर्सेज होते हैं। पैरामेडिकल में सबसे अच्छा कोर्स होता है बेटा बीएमएलटी। नंबर दो पे जो अच्छा कोर्स है वो है बीआरआईटी। नंबर तीन पे जो कोर्स होता है वो है बीओटीटी और फिर होता है बी ऑप्टोमेट्री, ठीक है ना। तो ये चार कोर्स होते हैं, इनमें नंबर वन बीएमएलटी है, नंबर टू बीआरआईटी है, नंबर थ्री बीओटीटी है। इसे ऑपरेशन थिएटर वाला बोलेंगे, इसे रेडिएशन बोलेंगे, इसे lab technician. Okay, very nice. अब बच्चों देखो, देखें, अब अगर अपन थोड़ा ऊपर की तरफ देखें यहाँ पे, तो ये तो चार कोर्सेज आपको दिखी गए। ये यहाँ पे चार कोर्सेज हैं, कॉलेज एक ही है, बीएमएलटी, बीओटी, बीआरआईटी और बी ऑप्टोमेट्री। ऑप्टोमेट्री आई से रिलेटेड डिपार्टमेंट होता है। बीआरआईटी ये कोर्स करने के बाद आप एक्सरे असिस्टेंट है, रेडियोग्राफर बन सकते हैं, एमआरआई, सीटी स्कैन सेंटर वगैरह में काम कर सकते हैं। ये ऑपरेशन थिएटर में, ऑपरेशन थिएटर में असिस्टेंट के तौर पर आप काम करते हैं। और ये है आपका बीएमएलटी, जो हॉस्पिटल का लेब होता है उसमें ब्लड चेक है, यूरिन चेक है, उसमें जो लोग काम करते हैं वो बीएमएलटी और डीएमएलटी स्टाफ होते हैं। ठीक है, बिल्कुल जी। तो ये तो हो गया बेटा पैरामेडिकल के कॉलेज, है ना। तो ये पैरामेडिकल का कॉलेज है बेटा, जिसके अंदर जो सीटें हैं, ठीक है ना। अगर मैं सीटों की बात करूं कि कितनी सीट है टोटल, तो बेटा आप खुद ही देख लीजिएगा। यहाँ पर कैटेगरी वाइज आपको अलग अलग सीटें बताई हुई है, ठीक है ना। ये देखो, प्रत्येक कोर्स में 20 सीट है, तो टोटल कितनी सीट है बेटा? 80 सीट है, 80 सीट है टोटल। ओके, बिल्कुल जी। अब हम बात कर रहे हैं नंबर तीन पे फार्मेसी की बेटा। देखो फार्मेसी का भी यहाँ पे बात करूं मैं अगर, है ना, फार्मेसी से पहले ये कॉलेज देख लो, ये है बीसीओपी पटना, ये फिजियोथेरेपी का है बेटा और ऑक्यूपेशनल थेरेपी। तो एक ही कॉलेज है आपका बीसीओपी पटना, इसमें दो ब्रांच है, बैचलर फिजियोथेरेपी की भी है और बैचलर ऑक्यूपेशनल थेरेपी की भी है, है ना। फिजियोथेरेपी और ऑक्यूपेशनल थेरेपी इन दोनों की है बेटा। और इन दोनों में मिला करके कितनी सीट है टोटल? चालीस सीट है। तो अगर आपसे पूछ ले कि फिजियोथेरेपी डिपार्टमेंट के अंदर कितनी सीट है, तो चालीस सीट है। फिजियोथेरेपी वाला अगर आप कोर्स करते हो तो इससे आप फिजियो डॉक्टर बन पाते हो।
आप फिजियोथेरेपिस्ट बन पाओगे, डॉक्टर बन पाओगे, है ना। बड़े बड़े जो एथलीट्स होते हैं, जो खिलाड़ी होते हैं, उनके जो फिजियो होते हैं वो बीपीटी किए हुए लोग ही होते हैं, ठीक है ना, बिल्कुल जी। तो ये हो गई बात फिजियोथेरेपी की। वैसे फिजियो वाला कोर्स भी बेटा आज के टाइम में पैरामेडिकल के अंदर ही आता है। तो नंबर एक BSc नर्सिंग था, नंबर दो पे फिर हमने पैरामेडिकल में मेन पैरामेडिकल कोर्सेज बीएमएलटी, बीआरआईटी, यही दो अच्छे हैं। इनमें नंबर वन बीएमएलटी है, नंबर दो बीआरआईटी है। ध्यान रखना जब आप एडमिशन लो तो ये दो कोर्स ही भरना, इन दोनों में ज्यादा वैकेंसी है। इसके बाद लास्ट में सबसे लास्ट जो है हमारा बेटा वो है बी फार्मा। अब देखो बेटा बी फार्मा, बी फार्मा के अंदर हमारे बिहार में बेटा दो ही कॉलेज है, एक जीपीआई गुलजार बाग है जो पटना में है और एक एमआईटी मुजफ्फरपुर है, ये बेटा अपना जो है मुजफ्फरपुर के अंदर है, है ना। तो एमआईटी मुजफ्फरपुर है, जीपीआई गुलजार बाग है। तो बेटा याद रखो इस बात को अच्छी तरह से कि ये दो बी फार्मा कॉलेज है, इनमें टॉप है आपका जीपीआई पटना। इनमें सौ सौ सीटें हैं बेटा दोनों में। तो टोटल बी फार्मा की अगर सीटों की मैं बात करूं तो बी फार्मा में टोटल कितनी सीट है बेटा, 200 सीट है। कितनी सीट है, 200। अब आप थोड़ा सा काउंट करो, देखें BSc नर्सिंग में कितनी सीट है, 540 सीट है। कॉलेज कितने हैं, 9 है, ठीक है। अब देखिएगा पैरामेडिकल में कॉलेज तो एक ही है लेकिन चार कोर्स हैं, तो चार चॉइस भरी जाती है, है ना। और टोटल सीट कितनी हो गई, 80। फिर फिजियोथेरेपी में दो चॉइस भरी जाएगी, एक ऑक्यूपेशनल एक फिजियो की, है ना। टोटल सीटें कितनी हो गई, 40 हो गई। तो बी फार्मा, बी फार्मा में कॉलेज कितने हैं, दो, सीटें कितनी है, 200। तो ये आपके लिए टोटल सीटें है बेटा। ये टोटल आपकी चॉइस कितनी भरी जाएगी, देखो 9 और 4 कितने हो गए, 13 और 2 15 और 2 17, 17 चॉइस एक स्टूडेंट भरेगा। बायो वाला जो बच्चा है वो टोटल चॉइस कितनी भरेगा, 17 चॉइस भरेगा। अगर सारे कोर्सेज आप भरते हो, अच्छे अच्छे कोर्सेज, तो 17, और अगर आप ऑपरेशन थिएटर हटा देते हो, है ना, या ऑक्यूपेशनल थेरेपी हटा देते हो तो 15 चॉइस आपकी होती है टोटल। अब 15 चॉइस में टोटल देख लो, 500 और 200 700, है ना, 780 और इसके बाद 800। आप यूं समझो कि 800 से 900 के बीच में 850 के आसपास ये टोटल सीटें हैं बेटा, है ना। आप ये बात अच्छी तरह से समझ लो कि 160 सीटें ये है और 700, ठीक है ना। तो ये हो गई आपकी 500 और 200 700, 800, 860 के अराउंड सीट है बेटा, है ना, बिल्कुल जी। तो ये टोटल आपकी सीटें हैं। अच्छे जो कोर्सेज है उनकी तो 850 के अराउंड सीट है, ठीक है ना, बिल्कुल जी। तो जब भी कॉलेज की चॉइस भरी जाती है, कोई बच्चा काउंसलिंग कराता है, तो उसे हमेशा पहले BSc नर्सिंग की चॉइस भरनी चाहिए।
इसके बाद में नीचे पैरामेडिकल के मेन कोर्स भरने चाहिए, फिर उसे फार्मेसी के कोर्स भरने चाहिए और इसके बाद में उसे जो है फिजियो के कोर्स भरने चाहिए। ठीक है कि नहीं? बिल्कुल जी। तो इन चीजों का ध्यान रखना चाहिए। अब अगर बात प्राइवेट कॉलेज की करें तो वैसे तो बेटा प्राइवेट कॉलेज इस बार जो है पूरी एक इन लोगों ने लिस्ट दी है, है ना। ये पूरी जो है 82 कॉलेजों की लिस्ट इन लोगों ने प्रोवाइड की है भाई। ये 82 कॉलेज है जिनकी लिस्ट दी है और इसके नीचे इन्होंने कुछ लिखा भी है। क्या लिखा है? Any change in institute number of seat will be made known at the time of counselling public interview. Total seat in each institute are include of disable quota. ठीक है, फिर इन्होंने क्या लिखा? बिहार शैक्षणिक संस्थानों में आरक्षण अधिनियम 2023 के अनुसार संस्थावार, पाठ्यक्रमवार, कोटिवार सीटों की पूर्ण विवरण, काउंसलिंग और साथ। इन्होंने ये क्यों लिस्ट दी यहाँ पे? इन्होंने ये लिस्ट इसलिए दी है क्योंकि इनके अंदर एडमिशन जो है बेटा काउंसलिंग के थ्रू होगा। देखो इन्होंने लिखा है schedule D statement of seat distribution of PCB group college, मतलब बायो ग्रुप वाले बच्चों के लिए ये कॉलेज है, ठीक है ना। अब ये है प्राइवेट बेटा, इनमें लगेगी फीस। जो गवर्नमेंट में बता रहा था उनमें कोई फीस नहीं है, नॉर्मल चार्ज है 2000 3000, इनमें लगती है फीस। अब इनमें अगर फीस लगेगी, प्रत्येक में 60 सीट है, अगर ये कॉलेज आप लेना चाहते हो तो बेटा इसमें आप ट्राई करो कि टॉप पटना सिटी का कॉलेज मिले तो ज्यादा सही रहेगा, और वो भी आईएनसी से मान्यता प्राप्त। अब आईएनसी वाला कॉलेज कौन सा है सर? तो ये देख लो, ये 3 से 4 ही कॉलेज है बिहार में जिनके पास आईएनसी की मान्यता है। मैं 3-4 नाम ही एक बार बताऊंगा, बाद में जब आपकी काउंसलिंग स्टार्ट होगी तो मैं कुछ और भी नाम बता दूंगा। अभी फिलहाल जो है बेटा जो नई लिस्ट आई हुई है उसके अकॉर्डिंग बिहार के अंदर मैं आपको बता दूं कि BSC नर्सिंग के अगर अच्छे कॉलेज की बात करते हैं हम लोग कि जिसके पास आईएनसी की मान्यता है, ठीक है, तो ये एक कॉलेज है खगड़िया के अंदर है, नाम है श्याम लाल चंद्रा शेखर नर्सिंग स्कूल। इसमें BSc nursing, ANM nursing, GNM nursing है, है ना, खगड़िया के अंदर है, ये आईएनसी से मान्यता प्राप्त है। अगला एक है माता गुजरी मेमोरियल कॉलेज, इसमें भी भाई BSC नर्सिंग भी है, एमएससी नर्सिंग भी है। ये अच्छा कॉलेज है, किशनगंज के अंदर ये कॉलेज है भाई, माता गुजरी मेमोरियल, ठीक है ना, बिल्कुल। आगे चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट आपका जो कॉलेज है वो मधुबनी के अंदर है, Madhubani institute of nursing and paramedical, है ना, बिल्कुल जी। तो ये आपका मधुबनी के अंदर है, ठीक है ना, बिल्कुल जी। तो ये भी एक अच्छा कॉलेज है। इसके बाद में अगला जो कॉलेज है वो तो एम्स है, वो तो मान्यता प्राप्त है ही। इसके बाद में अगला जो कॉलेज है बेटा BSC नर्सिंग का, वो आपका पटना के अंदर है, college of nursing Kurji Holy Family hospital, ये आपका पटना के अंदर है, ठीक है ना, बिल्कुल जी। तो ये भी एक आपके सामने इंस्टीट्यूट है, है ना।
तो ये बच्चों चीजें मैंने आपके सामने बता दी है। इसके बाद में रोहतास के अंदर एक कॉलेज है आपका, जिसका क्या नाम है, Narayan nursing college, Narayan nursing college Sasaram Rohtas, ठीक है ना। ये भी बच्चों आईएनसी से मान्यता प्राप्त है, ठीक है कि नहीं। तो ये सारे कॉलेज मैंने आपके सामने बता दिए हैं बेटा, जो अच्छे कॉलेज हैं, जो टॉप के कॉलेज हैं, वो मैंने आपको बताए हैं। कुछ और भी कॉलेजेज हैं, लेकिन वो बच्चों बाद में जब आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू होगी तब मैं बता दूंगा। अभी बच्चों मैं बस आपको इतना ही कहना चाहता हूं कि आप सब लोग, ठीक है ना, काउंसलिंग प्रक्रिया का इंतजार करें और आपके जो भी डॉक्यूमेंट फॉर्मेलिटीज है आप उनको जरूर पूरा करवा लें, जैसे कि 10वीं की मार्कशीट, 12वीं की marksheet, income certificate, caste certificate, मूल निवास, एडमिट कार्ड की कॉपी, फॉर्म की copy, score card, Aadhaar card, आपका फोटो, ठीक है, ये सारे डॉक्यूमेंट आप अपने तैयार रखें। काउंसलिंग शुरू होगी तब इन डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी। मेरे बहुत सारे बिहार के भाई बहन हैं जो लगातार मेरे को पूछ भी रहे हैं कि सर हम 2025 के लिए तैयारी करना चाहते हैं, हम कहाँ से करें, कैसे करें, हम ड्रॉप लेना चाहते हैं, हमारी इस बार रैंक अच्छी नहीं आई है। तो मैं तमाम बिहार के बच्चों को कहना चाहता हूँ बेटा, आप इस बार अगर तैयारी करें तो पहले से 2-3 चीजें सोच लो कि मुझे एक तो एम्स का एग्जाम देना है, एक मुझे ये बिहार का एग्जाम देना है, और एक जो लड़कियां हैं उनको तो टोटल 3 एग्जाम देने हैं। मैं, मैं ये चीजें आपको हमेशा गाइड करता हूं, लेकिन कई बार आप चीजों को मानते नहीं हो बेटा। देखो, एक तो आप लोगों को BCECE बिहार का एग्जाम देना है, एक एम्स का एग्जाम देना है। लड़के एम्स पैरामेडिकल का देंगे, लड़कियां एम्स नर्सिंग का देगी। बॉयज को तो ये 2 एग्जाम देने हैं, ध्यान रखना। बॉयज इसमें किसी अदर स्टेट का देना चाहे तो भी दे सकता है, जैसे साथ में लड़के हैं तो वो राजस्थान का भी दे सकते हैं। कम से कम 2 से 3 एग्जाम आपको देने हैं, एक तैयारी में 2 से 3 एग्जाम देने हैं। और गर्ल्स कैंडिडेट है तो उन्हें बिहार वाला एग्जाम भी देना है, एम्स का एग्जाम भी देना है, और इसके अलावा एक एमएनएस मिलिट्री नर्सिंग का एग्जाम होता है और एक पीजीआई चंडीगढ़ का एग्जाम होता है, है ना। तो ये लड़कियों को 4 एग्जाम देने हैं, ये 4 एग्जाम देने हैं, PGI Chandigarh, PGI Chandigarh, MNS military nursing, AIIMS nursing और BCECE. ये आपको 4 से 5 एग्जाम बेटा देने हैं। मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर हर एक बिहार का बच्चा BSc नर्सिंग के और पैरामेडिकल के 3 एग्जाम अगर देता है और वो पूरे साल भर अच्छी तैयारी करता है तो उन तीनों में से किसी एक टॉप इंस्टीट्यूट में उसका एडमिशन होना तय है, पक्का है। तैयारी साल भर करनी पड़ेगी, सिलेबस थोड़ा बड़ा है, कवर करने में समय लगता है और आप भी समझते हो। जब तक सारी चीजें कवर नहीं होगी तब तक हम अच्छी तरह से क्वेश्चन कर नहीं पाते हैं, ठीक है ना। तो Vijay Education app के अंदर इस लक्ष्य बैच के साथ ज्वाइन होइए आप लोग, आज ही इस बैच में एनरोल हो जाइए। चौदह अगस्त से इस बैच में क्लास स्टार्ट हो रही है बेटा और आपका इंतजार हो रहा है। सभी बच्चे अति शीघ्र इस बैच में जुड़ें, ठीक है ना। हम चाहते हैं कि हमारे बिहार के बच्चे अगर इस बैच में बड़ी संख्या में जुड़ेंगे तो एक फैमिली की तरह, एक परिवार की तरह जैसे हमेशा गाइड करते हैं वैसे भी आगे गाइड करेंगे। बच्चों, विजय सर तो आपको एक प्लेटफॉर्म दे सकते हैं, एक जगह दे सकते हैं, आपको खुद के साथ ईमानदारी रखनी पड़ेगी। अगर मैं अकेला चाहूंगा कि मैं आपको पढ़ा भी दूंगा, सिलेक्शन भी करा दूंगा, पूरे दिन भर मैं तो लगा रहता हूं बेटा, ठीक है ना, लेकिन कुछ आपको भी सपोर्ट करना पड़ेगा, कुछ आपको भी हेल्प करनी पड़ेगी। आप अगर विजय परिवार के साथ जुड़ते हो तो पहले दिन ये तय करो कि मैं पूरे साल भर भले ही डेली पांच घंटे पढ़ूं, मैं पढ़ूंगा। सर जो पढ़ाएंगे मैं उन सारी क्लासों को अटेंड करूंगा, मैं मेरा बैकलॉग नहीं होने दूंगा, मैं सारे डाउट सेशन लूंगा, मैं सारे टेस्ट दूंगा, ठीक है, मैं मेरे प्रॉपर नोट्स बनाऊंगा। ये ठान लो बेटा, डेली पांच घंटे पढ़ना है। अगर पूरे साल भर तैयारी करते हो तो केवल पांच घंटे पढ़ना है डेली। तीन घंटे सुबह को क्लास ले लो, शाम के टाइम दो ढाई घंटे रिवीजन कर लो, बस इतना ही तो करना है बेटा। कितना आसान है बताओ। इस बार बेटा आपने देखा Vijay Education के यूट्यूब चैनल पे कितने सारे बच्चों के सिलेक्शन हुए हैं। बिहार के अंदर BSc नर्सिंग के नौ कॉलेज है, इनमें पाँच सौ और चालीस सीट है, आप देख लेना। इन पाँच सौ में से तीन सौ सीटों पे केवल विजयंस जा रहे हैं। अपने Vijay Education से सेलेक्ट हुए बच्चे एक तरफा सेलेक्ट हुए हैं बेटा। पैरामेडिकल के अंदर जितनी भी सीटें हैं उन सीटों में आधे से ज्यादा स्टूडेंट Vijay Education से सेलेक्ट हो रहे हैं। क्या वजह है? ज्यादातर जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, ज्यादातर जब भी मैं कॉल करता हूं बधाई देने के लिए तो अधिकांश बच्चे कहते हैं सर मैंने सितंबर दो हज़ार तेईस से तैयारी शुरू की थी, मैंने जो है अक्टूबर दो हज़ार तेईस से तैयारी शुरू की थी, कोई सात महीने से तैयारी कर रहा था, कोई आठ महीने से कर रहा था, कोई दस महीने से कर रहा था, सभी ने ड्रॉप लिया था। एक सही डायरेक्शन में तैयारी बहुत जरूरी है और इस बार तो और मेहनत होगी, इस बार तो टीम और बड़ी है बेटा, ठीक है ना। तो इसलिए मैं कहना चाहूंगा कि आप जुड़िए Vijay Education के साथ, Vijay Education app download करके इस लक्ष्य बैच को ज्वाइन कर लीजिए। फीस विजय परिवार ने किसी की भी एक पैसा नहीं बढ़ाई है बेटा, ठीक है ना। महीने का सौ रुपये का खर्चा है बेटा। ये अगर ज्यादा लगे तो भी बता देना, अपना ही परिवार है। अगर आपको लगता है विजय सर ये भी ज्यादा है, ठीक है, फिर इसमें भी सौ पचास रुपये कम दे दोगे ना आप, स्वीकार है, कोई दिक्कत नहीं, आप हमारे अपने हो, ठीक है, बिल्कुल। तो ये सारी जानकारी थी बेटा, तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much, ठीक है। और जिनको काउंसलिंग करवानी है उनको बस काउंसलिंग के नोटिफिकेशन का वेट करना है। मैं एक एक बच्चे की चॉइस फिलिंग करवाने में पूरी मदद करने वाला हूँ। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम बेटा, थैंक यू।